नमस्कार दोस्तों, JMC Study Hub में आपका स्वागत है। UGC NET JRF 2012 June paper two Journalism and Mass Communication में पूछे गए एक प्रश्न को डिस्कस करेंगे जो कि कॉपीराइट से संबंधित है। एग्जाम में पूछा गया प्रश्न आपके सामने है। A licence in copyright matters creates in the licence, मतलब कॉपीराइट मामलों में से एक लाइसेंस इनमें से किसका होता है? Public right, personal right, proprietary right और statutory right. चलिए सवाल को बाद में सॉल्व करेंगे, पहले Copyright act 1957 क्या है थोड़ा संक्षिप्त में समझते हैं, फिर हम प्रश्न पर आएंगे। Copyright act 1957, कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन। पहले पॉइंट में क्या कहता है कि कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन भारत में कॉपीराइट कानून के विषय को नियंत्रित करता है। ये आपके काम को सुरक्षा उपलब्ध कराता है ताकि आपके विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े ओरिजिनल काम की न तो कोई कॉपी कर सके और न ही उस पर अपना हक जता सके। साथ ही आपके उस काम या उत्पाद की यूनिकनेस बनी रहे। कॉपीराइट एक तरह से कानूनी अधिकार है जो साहित्य, नाटक, संगीत, फिल्मों और कलात्मक कर्मों के क्रिएटर्स पर लागू होता है। कई बार बिजनेस और स्टार्टअप को भी कॉपीराइट के तहत रजिस्टर्ड कर सकते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। कॉपीराइट एक्ट की जो धारा बावन है उसके तहत किसी भी कंटेंट का आप प्राइवेट इस्तेमाल के लिए उपयोग कर सकते हैं, रिसर्च पर्पस के लिए उपयोग कर सकते हैं, इसका कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। तेईस अप्रैल को हम कॉपीराइट डे भी मनाते हैं और वर्ल्ड बुक डे भी मनाते हैं। ये याद रखिएगा, तेईस अप्रैल को हम कॉपीराइट डे भी और वर्ल्ड बुक डे मनाते हैं, दोनों डे मनाते हैं। ये एग्जाम में पूछा गया था पेपर वन में कि कॉपीराइट डे कब मनाया जाता है, तो याद रखिएगा तेईस अप्रैल को मनाया जाता है और उसी दिन वर्ल्ड बुक डे भी मनाया जाता है। और ये जो, ये जो डे इवेंट किया जाता है या डे सेलिब्रेट जो हम करते हैं, ये हर साल तेईस अप्रैल को यूनेस्को के द्वारा एक इवेंट किया जाता है जिसमें कॉपीराइट को लेकर हम अवेयरनेस फैलाते हैं, कॉपीराइट को हम प्रमोट करते हैं। अब हम आते हैं अपने सवाल पे। कॉपीराइट मैटर्स में एक लाइसेंस इनमें से किसका होता है? तो करेक्ट आंसर है Personal right. इसका मतलब ये कि आपकी जो भी कॉपीराइट के लिए आप जो आपकी क्रिएटिव है, जो आपका ओरिजिनल वर्क है, वो आपकी Personal right है। Personal right है, it means आपकी कॉपीराइट लगी हुई है, इसीलिए कॉपीराइट को कॉपीराइट मैटर्स में से जो एक लाइसेंस है वो Personal right भी है। ये आपका पर्सनल अधिकार है कि ये आपकी ओरिजिनल वर्क है। So the correct answer is personal right. उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही मददगार साबित हुआ होगा। अगर सच में वो मददगार साबित हुआ है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो में कुछ कमी आई हो या कुछ और पे वीडियो बनाना हो किसी टॉपिक पे तो वो भी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। Thank you.